नमस्कार किसान भाईू इस वीडियो में हम लहसुन की खेती के बारे में बात करने वाले हैं किस प्रकार से किसान भाई आधुनिक तरीके से लहसुन की खेती करके लहसुन भसल से अच्छा पैसा कमा सकते हैं, अच्छी पेदावार ले सकते हैं इसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी डीटेल के साथ में बात करेंगे आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाएं और वीडियो श्टार्ट करें उससे पहले आप हमें फोलो कर लीजे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जूरूर करें और अधिक से अधिक इस वीडियो को किसान भाईयों तक सेर करें ताकि सभी किसान भाई इस जानकारी का फाइदा उठा सके किसान भायू वीडियो में आप देख पा रहे हैं यहां पर लहसुन की खेती करने के लिए बेड बिचा कर उसके उपर मल्चिंग बिचा ही जा रही है अब यह एक ऐसा तरीका है जहां से आप लहसुन की पेदावार को ज्यादा ले सकते हैं अगर आप नॉर्मल तरीके से क्यारियों में लहसुन की खेती करते हैं तो वहां पर आप एक बिचे से कम से कम 20-22 कुटल पेदावार ही ले सकते हैं लेकिन अगर आप इस तरीके से लहसुन की खेती करते हैं तो आप यहाँ पर निश्चित तोर पर एक बिगे से 25 से 30 कुंटल बिगा के हिसाब से प्यदावार ले सकते हैं किसान भायू वीडियो में आप देख सकते हैं यहाँ पर ट्रेक्टर के पिछे एक ऐसा जुगार सेट किया है यहाँ पर ड्रिप भी इसके साथ में बिचाई जा रही है बेड भी बन रहा है और उसके साथ ही साथ मल्चिंग जो की पोलिथिन होती है मल्चिंग होती है वो भी बेड के उपर बिचाई जा रही है यानि कि बेड भी बन रहा है मल्चिंग भी बिच रही है और मल्चिंग के अंदर drip system भी set हो रहा है तीन काम एक साथ हो रहे हैं और इस परकार से वीडियो में आप साफ तोर पर देख सकते हैं इस परकार से बेड़ पर मल्चिंग बिचाई जा रही है अब यह जो मल्चिंग है यहां पर इस मल्चिंग के अंदर जो होल already हुए आते हैं जो चार बाई चार की दूरी पर रहते हैं यहने कि लाइन से लाइन की दूरी भी 4 इंच रहेगी और पोदे से पोदे की दूरी भी 4 इंच ही रहेगी यहने कि जो बीज हम इसके अंदर लगाएंगे कि वो एक निश्चित दूरी पर लेगेगा और मैं गारंटी के साथ में कह सकता हूँ कि अगर कोई भी किसान भाई इस तरीके से लैस्न की खेती करता है तो वह नॉर्मल खेती करने वाले किसानों से डेड़ गुना दो गुना ज़्यदा पेदवार ले सकता है किसान भाईयों इसमें खर्चे की अगर बात करें तो अगर आप एक बिगे में बेड़ बना रहे हैं मल्चिंग बिचा रहे हैं तो आपके एक बिगे में कम से कम 15-17,000 रुपे के बीच में खर्चा आता है और अगर आप ज़्यदा जमीन में लगाते हैं जिससे जदा पाने की कपत भी नहीं होगी यानि की पाने की बचद भी होगी और सबसे बड़ी बात यहाँ पर खर्पतवार की कोई समझचा देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि अगर खर्पतवार उगे गगे भी तो उस मल्चिंग के उपर नहीं आपाएगा और वह अंदर ही अंदर गल कर खतम हो जाएगा दूसरी बात पाने की बच्चत होगी इसके अलावा सबसे मुख्य फाइदा इसका ये रहेगा कि जब लहसुन पकेगा यानि कि जब लहसुन का कंद बनेगा तो अन्य लहसुन के मुकाबले इस मल्चिंग में इस बेड पर बनने वाला लैसुन का कंद आकार में काफी बड़ा बनेगा और अगर रही बात खाद भी दवाईयों की तो आप ड्रिप के माध्यम से जो भी दवाई देना चाते हैं जो भी खाद देना चाते हैं गोल बनाकर ड्रिप में दे सकते हैं इसकी कोई भी समझान नहीं आने वाली है तो इस परकार से आधुनिक खेती करके आप लैसुन की खेती से अच्छा मुनापा ले सकते हैं और यहां पर जो यह बेड़ पर लैसुन की खेती होने वाली है इसकी मैं आपको जो टोटल जानकरी रहेगी कि वो देता रहूंगा कि किस परकार से लैसुन ग्रोध कर रहा है किस परकार से इसमें खाज चलाए जा रहा है दोवईयां चलाए जाल रही है और अंत में इस खेत से जहां पर यह बेड़ बनाये गए है इस खेत से कितनी पेदावार निकल रही है कंद कैसा बनेगा सारी जानकरी लाश्ट तक आपको हमारे इस अकाउंड के माध्यम से मिलती रहेगी तो इसके लिए आप हमारे साथ बने रहें हमें फोलो कर लें धन्यवाद